नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार्ग पुरानों के मुताबिक पुर्णिमा के दिन दान करने से अस्वमेग यग के इतना फल की प्राप्ति होती है इसलिए इस दिन जितना संभव हो से के दान जरूर करें और पूजा के समय एग्यारा कोड़ी मालक्ष्मी के सम्मुक जरूर रखेगा और एग्यारा ना हो तो एक ही कोड़ी रख दें लाल कपड़े पर रखें और हल्दी से हलका तिलक कर दें और फिर मालक्ष्मी को तिलक करें इसके बाद साम में या अगले दिन इसकोडी को उसी लाल कपने में बांध कर धन के अस्थान पर रख दें तो धन बढ़ता है पुर्णिमा तिथी के दिन पवित्र नदी और सरोवर में आस्था की डुकी तो लगाई जाती है साथ ही इसी दिन अपने पित्र देवों के निमित नदी में काले तिल भी परवाहित किये जाते हैं सुर्य देव को अर्ध दे कर इस दिन सत्नायन भगवान की कथा सुनने का विधान है ब्यक्ति के दुखों को समाप्त करता है घर में सुख सम्रिद्धी बढ़ाता है इस दिन कुछ खास प्रियोग किये जाते है सास्तु में पुरिमात इथी के दिन बहुत सारे प्रियोग करने के विधान है खास कर तुलसी पूजन का विधान है क्योंकि भगवान स्री हरी बिश्णु और मालक्षमी के संग तुलसी पूजन भी अवस्य करना चाहिए और साम के वक्त एक घी का दिया जरूर जलाए इस दिन मालक्षमी को प्रसन करने के लिए एक छोटा समंद्र जिसका जब जरूर करे रात में सोने के पहले तो ये मंद्र मालक्षमी को बुलाने का है हलाकि हम डिस्क्रिप्सिन में विस्तार से दे देंगे आप जरूर इस मंद्र का जब कीजिएगा रात में सोने के पहले कम से कम पांच बार या तेरा बार घर के मुखे दरवाजे पर उमीद है आपने अभी तक स्वस्तिक का चिन जरूर बनाया होगा और आम के पत्तों का तोरन भी लगाया होगा नहीं लगाया है तो साम तक जरूर कर ले क्योंकि घर में सुख सांती सम्रिद्धी इसी से बढ़ती है और निगेटिव उड़ जा दूर रहती है धनिया, सूखा धनिया, याद रखिए सूखा धनिया और मिस्री या चीनी के दाने का भोग लगाईए बाद में इसको परसाद के रूप में पूरी परिवार के साथ खाईएगा आप चाहें तो धनिया की पंजीरी बना कर भी भोग लगा सकते है थोड़ा सा लगाईएगा ताकि परसाद में खा के वो खत्म हो जागा बच जाता है तो पौधे में डाल दें उसका पेड़ हो गाएगा फिर आप पेड़ को मजे से खाईए कोई दिकत ने यह धनिया की पत्ती खा खाना बनाने में यूच कर सकते हैं तो आप अगर दीपावली के दिन चुकी आपने धनिया बोया होगा और उसका पेड़ भी निकल रहा होगा क्योंकि हमारे यहां तो निकल रहा है तो आप किया भी निकल रहा होगा नहीं निकल रहा है तो आज के दिन आपके पास एक मौका है धनिया को फिर से बोने का तो आप सुबह में ही इसको जल में भीगो कर रख दें धनिये के बीज को और मिट्टी को गीला करके रखिएगा अपने गमले में या अंगन में फिर आप साम के वक्त या साम के पहले तीन-चार बज़े लगबग आप इस धनिया को अपनी क्यारी में बो दीजिए और बोने क के बाद बैटकर मत बोहिएगा खड़े ख़र या थोड़ा जुक कर बोहिएगा मिट्टी को हलका सा कभर कर दें नियमीत रूप से हलका हलका पानी के शीचे डालते हैं वह पेड़ उगाएगा तो आप फ्रेश धनिया भी बहुत सकते हैं लेकिन इस दिन धनिया के तीन पर पनी डाल दें और इसको रहने दें पूरे पुर्णिमा के दिन रात यानि पुर्णिमा के अगले दिन इस धनिया को अपने घर के गंब्रे में बोह दें सिक्के को पास में रख लें लाल कपड़े में बांध कर संभाल कर और जो आपने दिया है उसको दिया को आप कोई भी उनको अर्पित कर दें और जो भी आपकी मुस्किल है हनवान जी से कह दें आपकी जो भी मुस्किल है आपको धन चाहिए नोकरी चाहिए विबा होना है अपना का मकान चाहिए स्वास्त चाहिए जो भी चाहिए हनवान जी के मंदर में अर्पित करने के बाद धनिया उनसे प् कुछी दिनों में आपकी परिशानिया समाफ्थ हो जाएगी जब आपकी मननत पूरी हो जाए समस्या समाफ्थ हो जाए आपने जो मननत मांगी थी वो पूरी हो जाए तब फिर से आप हनवान जी को जाकर धनिया का भोग लगा दीजिएगा तो आपकी मननत भी उतर जाएगी वैसे आप धनिया के साथ मिश्री भी डाल सकते हैं वो और अच्छा होगा बैक्ति की फ़ाइस होती है हर बैक्ति की जीवन में सो भागे बना रहे हैं तब नर और नारायन यानि भगवान, स्रीहरी और मालक्षमी एक साथ जिसमें तस्वीर में हो बहुत सारे घरों में क्या होता है आप भगवान स्रीहरी विष्णु की पूजा करते हैं तो मालक्षमी उसमें नहीं होती लेकिन आज के दिन आपको दोनों ही जो एक साथ हैं ऐसे ही तस्वीर की पूजा करनी चाहिए फिर दक्षिना वर्ति संख की इस दिन पूजा करने का भगवान को पीले फल पीले कपड़े अगर स्वभागी की प्राप्ति की चाहत है तो और पीला अनाज अर्पित करें पीला अनाज में आप गहुम अर्पित कर सकते हैं और ऐस अकरने से सभी चीजों का दान कर दीजेगा जीवन में सुख संपत्ति सम्रिद्धी बढ़ती ह आप चाहते हैं जौब अच्छा चले बैपसाय में आपकी बरकत हो धन समंदी समस्याओं को दूर करने के लिए आप तुलसी की पत्ते के माला बना कर स्रीहरी के गले में पहना दें तो आपके धन समंदी कस्ट दूर हो जाएंगे और संख से ही जला उनको अभी से कीजिएगा जला भी से ये बहुत जरूरी है अब एक खास प्रयोग संतान अगर नहीं हो पा रही है संतान की मनत आप चाह रहे हैं आपकी संतान हो जाए तब भगवान विश्नु के बाल स्वरुप की पूजा करें आप राम जी के भी बाल स्रीकिष्न की भी पूजा कर सकते हैं और माखन मिश्री का भोग लगाईए बुद्धिमान निरोगी संतान की प्राप्ति होगी और अगर संतान है तो वह बुद्धिमान होंगे प्रशाद के रूप में ग्रहन कीजिए इससे आपके जीवन में सुक्सवभाग बढ़ेगा उन्नती होती है प्रगती होती है और अगर आप पती-पतनी एकसाथ चदरमा को अरद दे तो उनका आशिरबात से देवगुरु के आशिरबात से जीवन भर अटूत रिष्टा बना रहता है चुकि अगर आप धन की मुश्किलों से बचना चाहते हैं आप चाहते हैं धना आता रहे तब धनिया का तीसरा और अंतिम परियोग देखिए आपके घर में आप चाहते हैं खूब परकत हो मालक्षमी आपके घर में निवास करें तो एक बात हमेशा याद रखिए आप धनिया भले ही मसाले में परियोग ना करें हो सकता आप और यूज करते हो या नहीं भी खा सकते हो लेकिन सुखा धनिया थोड़ा सा अपने घर में अपने किचन में जरूर रखें किसी डब्बे में स्टोर करके उसको जरूर रखिए मिट्टी के बरतन में थोड़ा सा धनिया अगर आपने दिपावली में प्रयोग किया है तो फिर उसी में थोड़ा सा धनिया आज के दिन और डाल दीजिए उसी पात्र में नहीं किया है तो एक मिट्टी के बरतन में थोड़ा सा धनिया रखकर अपने घर के पूरवस्थान पर रख दे इसको आपको ने यूज करना है ना हिलाना डुलाना है ना हटाना है अब सफाई करने के लिए हटा भी रहे तो कोई दिकत नहीं फिर से रख दीजे यह धनिया जितने दिन पड़ा रहेगा उतने दिन सुकून रहेगा जो भी आपके घर के खुसियों को नजर गरबर हो तब आप चावल का दान कर सकते हैं अगर आपका चंदर्मा गरबर नहीं है तो भूल कर भी दान ना करें जब आप सिब्लिंग की पूजा करेंगे तब सिब जी को आप चावल जरूर अर्पित कीजिएगा जीवन के समस्त परिसानियां दूर होगी मुस्किले समा था आपके पूजा जहां आप पास के कोई मंदिर है वहां पर जाकर जलाएं और अन्तेम पीपल के नीचे क्योंकि मालक्सियों यही रहती है तो इस दिन जितना जादा आप तिल और गुर का दान करते हैं या फिर कोई ना मिले लेने के लिए तो गाई को रोटी पर रखकर तिल गुर्ड खिला सकते हैं वैसे आप खिला सकते हैं सनी 200 से मुकती मिलती है रहू के तूसांथ हो जाते हैं और साढ़े साती ढहिया की मुस्किलों से भी बाहार आयाते हैं कि आपका सूरे भी अच्छा हो जाता है तो साम तक में कोई भी वैक्र करें लेकिन तुकि इस दिन है तो पीपल के पेड़ को छूना नहीं है आप उसकी जड़ में रखें और वहां से आजाए धनिवाद